जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये लगभग सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपके लिए जो है 20 gk के क्वेश्चन लाया हूं, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपने जो है 20 में से कितना सही किया। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है कि अफगानिस्तान देश की राजधानी है आर्मेनिया, अजरबैजान, इंडोनेशिया, काबुल। तो अफगानिस्तान देश की राजधानी क्या है? तो अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। ठीक है, अफगानिस्तान की राजधानी क्या है? काबुल है। और अफगानिस्तान की मुद्रा क्या है? अफगान अफगानी। ठीक है, अफगानिस्तान की मुद्रा क्या है? अफगान अफगानी। राजस्थान जो राजधानी है काबुल। आर्मेनिया की राजधानी क्या है दोस्तों? आप लोग कमेंट करके बताइए। ठीक है, अजरबैजान की क्या है? तो अजरबैजान की राजधानी बाकू है। ठीक है, अजरबैजान की राजधानी बाकू है। इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? जकार्ता है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है। बट जो है इंडोनेशिया की नई राजधानी क्या है? नुसंतारा। इंडोनेशिया की अगर नई राजधानी पूछे तो नई राजधानी जो है नुसंतारा है इंडोनेशिया की। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इराक की राजधानी क्या है? तो इराक की राजधानी क्या है? तेहरान, अस्ताना, जेरूसलम, बगदाद। तो दोस्तों जो है इराक की राजधानी क्या है? तो इराक की राजधानी दोस्तों जो है बगदाद है। ठीक है, इराक की राजधानी क्या है? तो इराक की राजधानी बगदाद है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथेली पर सरसों जमाना इस मुहावरे का अर्थ क्या है? तो हथेली पर सरसों जमाने मुहावरे का अर्थ क्या है? असंभव काम करने की कोशिश करना, असंभव काम करके दिखाना, संभव काम ना कर दिखाना, संभव काम कर दिखाना। तो हथेली पर सरसों जमाना का मतलब क्या है? असंभव काम करके दिखाना। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट मैदान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दुनिया का जो सबसे बड़ा स्टेडियम है उसका नाम बदलकर अभी जो है क्या रखा गया है? Atal Bihari Vajpayee, APJ Abdul Kalam stadium, Ramnath Kovind stadium, Narendra Modi stadium. तो जो है स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम रखा गया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम क्या था? महात्मा गांधी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद था। ठीक है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद था। और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री का नाम, प्रथम प्रधानमंत्री का नाम क्या था? तो प्रथम प्रधानमंत्री का नाम था पंडित जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में कौन सा पेड़ है? तो आरबीआई का जो प्रतीक चिन्ह है उसमें कौन सा पेड़ है? नीम का पेड़, पीपल का पेड़, तार का पेड़ और आम का पेड़। तो आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में दोस्तों जो है वो किसका पेड़ है? तो वो ताड़ का पेड़ है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? पाल्म ट्री बोलते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध, बृहस्पति, पृथ्वी, मंगल। तो हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह दोस्तों कौन सा है? तो सबसे छोटा ग्रह है बुध। ठीक है, मरकरी। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध, मरकरी। और बृहस्पति या जुपिटर दोस्तों जो है सबसे बड़ा ग्रह है। सबसे बड़ा ग्रह पूछे तो बृहस्पति या जुपिटर, और सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है?
भारत को, इंग्लैंड को, ऑस्ट्रेलिया को, वेस्ट इंडीज को। तो आप लोग जो है आठवें का जो है आंसर कमेंट करके बताइए कि आठवें का आंसर क्या सही हो सकता है। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपी का पूरा नाम क्या है? Internet provider, internet protocol, internet privacy. तो आईपी का पूरा नाम क्या होता है? तो आईपी का पूरा नाम दोस्तों जो है इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। ठीक है, ये सही है, तो ऑप्शन भी हमारा सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी, क्रिकेट, कबड्डी, खो खो। तो हमारे देश का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो हमारे देश का राष्ट्रीय खेल दोस्तों जो है हॉकी को माना जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अगस्त, उन्नीस सितंबर, पाँच सितंबर, छब्बीस जनवरी। तो भारत में शिक्षक दिवस दोस्तों जो है फाइव सितंबर यानी पाँच सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शतरंज खेल के बोर्ड में कितने खाने होते हैं? बासठ, अड़सठ, अट्ठावन, चौंसठ। तो शतरंज के खेल में दोस्तों जो है कितने खाने होते हैं? तो शतरंज के जो बोर्ड होता है उसमें चौंसठ खाने होते हैं, सिक्सटी फोर जो है खाने होते हैं। तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ क्या है? गंभीर होना, सरदर्द होना, शक हो जाना, शक ना होना। तो माथा ठनकने का अर्थ क्या है दोस्तों? शक हो जाना। तो ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रंग शांति का प्रतीक माना जाता है? पीला रंग, सफ़ेद रंग, भगवा रंग, हरा रंग। तो शांति का प्रतीक कौन सा रंग माना जाता है? तो शांति का प्रतीक सफ़ेद रंग, वाइट जो है रंग को माना जाता है। पीला रंग किसका प्रतीक है दोस्तों? तो पीला रंग ज्ञान और विद्या का प्रतीक है। पीला रंग किसका प्रतीक है? पीला रंग ज्ञान और विद्या का प्रतीक है। भगवा रंग दोस्तों जो है साहस और बलिदान का प्रतीक है। भगवा रंग साहस और बलिदान का प्रतीक है। और हरा रंग दोस्तों जो है संपन्नता का प्रतीक है। हरा रंग किसका प्रतीक है? तो हरा रंग संपन्नता का प्रतीक है। सब जो है सफ़ेद रंग किसका प्रतीक है? तो सफ़ेद रंग दोस्तों जो है शांति का प्रतीक है। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम, अर्जुन, सिद्धार्थ, बुद्ध। तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। तो ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? महात्मा गांधी, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रविन्द्रनाथ टैगोर, इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर किसके रचयिता हैं? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो है राष्ट्रगान हमारा जो है जनगण मन उसके जो है लेखक हैं, रचयिता हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। जनगण मन दोस्तों जो है भारत का राष्ट्रगान है। ठीक है, जनगण मन क्या है? भारत का राष्ट्रगान है।
अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद। तो सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद दोस्तों जो है ऋग्वेद को माना जाता है, ठीक है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा? ऋग्वेद है। और इसके संकलनकर्ता कौन है? तो इसके संकलनकर्ता कृष्ण द्वैपायन दास हैं। कौन है? तो इसके संकलनकर्ता कृष्ण द्वैपायन दास है। ऋग्वेद में दोस्तों कितने मंडल हैं? दस मंडल, यानी कि जो है ऋग्वेद में दस अध्याय हैं और इसमें दोस्तों जो है एक हज़ार अट्ठाईस जो है सूक्त यानी जो है ऋचाएँ हैं, ठीक है। अथर्ववेद में क्या दोस्तों? तो अथर्ववेद में जो है मनुष्य के अंधविश्वास और औषधियों का वर्णन किया गया है अथर्ववेद में। सामवेद का क्या होता है? सामवेद में दोस्तों जो है सामवेद का शाब्दिक अर्थ होता है गान, अर्थात जो है यज्ञों के अवसर पर जो गीत गाए जाते थे उनमें दोस्तों जो है सामवेद का, सामवेद में जो है उसका वर्णन है। यजुर्वेद में दोस्तों जो है यज्ञ की जो है विधि विधान का वर्णन है, किसमें? यजुर्वेद में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सैन्य पुरस्कार कौन सा है? तो सबसे बड़ा मिलिट्री अवार्ड कौन सा दिया जाता है? वीर चक्र, परमवीर चक्र, अशोक चक्र। तो सबसे बड़ा जो है सैन्य अवार्ड जो है पुरस्कार वो दोस्तों कौन सा है? परमवीर चक्र है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? गूगल, याहू, बिंग, इंस्टाग्राम। तो कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो गूगल भी हमारा दोस्तों जो है सर्च इंजन है, याहू भी है, बिंग भी है, बट इंस्टाग्राम हमारा जो है एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। तो ऑप्शन डी हमारा जो है सही हो जाएगा। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपका जो है बीस में से कितना सही था, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं इसकी अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।